सियासत एक्सप्रेस को पेश करने में तावन किया है एलीट स्पाइन एंड पेन मैनेजमेंट सेंटर असलाम अलेकुम नाजरें, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस सपाल है, मैं हूँ महमा शौकर आईए नाजरें दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास से बिलिटन बढ़ाते हैं, एक सरसरी नजर साथ सेंटर रेलवे ने कहा है कि दोनों तिल्गुर यासोतों तेलिगरा और आंग प्रदेश में शदीद बारिश और सैलाब की वजा से 86 ट्रेने मलसूख कर दी गई है, इसके साथ 70 ट्रेनों का रुख मोड़ा जा रहा है, मलसूख होने वाली ट्रेनों में सुपर फास्ट और एक्स्प्रेस ट्रेने शामिल है, हुकाम ने बताए कि बास ट्रेनों को जुस्वी तौर पर मलसूख कर दिया गया है इल रेडी के मंडल नागी रेडी पेट में ओचारम प्रोजेट का आज इजिल एसपी सिंदू शर्मा ने मौइना किया और आबी इन फ्लो कसरस होने पर रशेब इलाखों की अवाम को चौका सेने का भी मशुरा दिया इस मौके पर बी एसपी सिनावा सुलू सरकाइस इन के किसानों की जानित से इतिजाजी धर्ना दिया गया है यालकल मंडल में फारमेसि कंपणी के खेहां के लिए जरी जराजिय के माईंटे के शक्त नाफसूल करना चाहिए इसे माट्सान के साते नाइंसाफी हो रही है मियालकल मंडल जरी काष्ट में अवली मुकाम रखता है फार्मा कमपनिया आई तो जरी जमिनात जो जरी काष्ट के लिए मुन्फ़ई मुकाम रखती है इससे काफी रुसान पहुचेगा इन किसानों ने कहा लियासात युकुमत गरी खिसानों को खौफ और हिरास में उबतला करके अराथी को हासिल करना चार ही है फिर खिसानों के खेतों का माइना किया पुलीस ने इस खुस्स में हर्म गुम्ने अगदमाद का तैया कुन दिया है जिरे के बियासे बात के सिर्पूटों से गुजरने वाली गंगा के सरहदी लाके में जिन्दगी गुजर करने वाले अवाम इहत्याद बरतने का पॉलिस समिस्पेक्टरों पुलिस कमला का और तैसिल्दा सिवास और पीजियो सत्या नाराएन ने अवाम को मशुआ दिया इसके लावा शदीद बारिश के वज़े से रास के ऑखात अपने घरों से बाहर ना निकलने का भी अवाम को मशुआ दिया इसके अलावा मच्छेरे गंगा को जाने से गुरेस करें बादजा महराष्ट और तेलंगाना के सरनी लाके में रास्ते को बंद करते हैं चेक पोश्ट का बेख्याम अमल में लाया किया उरसे हजड़त अब्दुल्ला बाबा रहमतुला लाले खदीम खबरस्तान जन्गाओं का अगाज 4 सितम्बर से होगा इस तकारिव के प्रोग्राम के मताबे 6 सितम्बर बरुज चाहा शुम्बा मरासी में उरसे अगाज संदर माली से होगा 5 सितम्बर को बरुज उमिरात उरसे चरीफ चरागा होगा मताबली दर्गा सेयद हभी खबरस्तान के मकान से संदर निकलेगा जो जन्गाओं के मुक्तलिफ शारों से गुजरताव दर्गा पहुंचेगा मताबली सेयद हभी खब्युक्तान जुम्ला मरासी में उस अजाम देंगे हर साल पाबंदी से हजजद अब्दाला बाबा रम्दुलाला के वरासी में उस अजाम दिये जाते हैं जहिरबाद अत्राक नौफराक मौलजार नियालकर मंडर जीरा संगा मरदापाती लाखों में पिछले तीन दिनों से जारी मुसल्सल मौसधार बारिश के उजे से तमाम नशेब इलाखे जेर आब आ चुके हैं शदीद बारिश के फेशिन जरह लके असमी जहिराबाद में रेट अलर्ट जारी कर दिया गया है महक में आब पाशी मैसलात के उखड़तारों नारंजा ड्रैम का दोरा करते हुए पानी के बहाओ का जाइजा लिया महक में मौसमियात ने डैम के अतराफ वकनाफ में ख्याम पजी अवाम बूसे मुखाम पर हमलों नकल करने का मश्वरा दिया मौसधार बारिशों के जिसे किसी बेवाखियात को रूपने के लिए पेजगी अगदामात भी किये चा रहे हैं ग्रेटर वरंगल मिनसिपल कॉर्परेशन के कमिशनर अश्वनी तानाजी वकारे ने तूफानी बारिश से मुखानी से कहा कि वो आबाद कारी के मराकिज में पनहाने मौसदा बारिश के पेशनेजर कमिशनर ने आज शहर के नशेबी और मतासे लाखों का दोरा किया ओधदारों को मौसदा इत्जमात करने की भी हिदायत दी इस मौखे पर कमिशन ने वीडियो एस कालोनी बापूजी नगर इंडरमा कालोनी एनन नगर बिया नगर गौर्नमेंट स्कूल लीके नगर तिलंगाना कालोनी के दिगर अलाखों का भी दोरा किया जनाप आमेले खान, यूज एडिटर, रोजनामा, सियास्त की बहस्यत, खानुसास, कौनसर, रुकुन नामजदकी के बाद, पहली मतबा निर्मल आमद पर, सीनियर रहनुमा मुहम्मद अनीस अहमद खान ने अपनी रिहाश गापर ने तहनियत पेश की, और दिली मुबार अकबादी दी, अखलियतों के मसाईल और्दू, असातिजा के तकरूरात पर खुर्दी तवज्ज दिलाई, और कहा, रियास्त के मसल्मानों में आपकी नामजदकी से एक नया जोश वलवला देखने में आ रहा है, और आप ते लंगाना के मसल्मानों की उम्मीद बंद या है, वो भी मिसाली है, अब सियासी सफर का आखाथ हो रहा है, जिसके सबब और भी ज्यादा तवकाद आप से वाबस्ता हो गई है, इस मोखे पर हैडरबाद से आए हुए महमान नवीद एहमद खान, खारजा बिलाल, अमजद खान, नईवजाहत, हुसैन, शेख महिद शानवास के अलावा सेथ जरील अज़हर भी मौचूद थे, जिले के बी आस्याबाद के सिर्पूर्टान कांगेस पाठी हलक इंचार्ट रावी सिवास में आज बिसी कलेटर विंकटेश, आईएस से बलाखाद करते हुए हलके सम्भी सिर्पूर्टान के काख़नगर, बि अज़खे के तमाम मंडलों में गैर खाइंतों पर सरकारी राज़ी पर नाजाएस खाबिजीन के खिलाफ इंकौईरी करते हुए बरखास करने का बतालबा किया गया, बार रसां तहरीर या दौश्ट भी पेश की गई लिले मंच्रियाल के चिनूर में राज़शेकर एड़ी की बरसी तखारी, मुतहिता रियासत अंतरपदेश के साबिक आज़जहारी चेंफ निश्टर डॉक्टर वयस राज़शेकर एड़ी की बरसी के मौखे पर चिनूर के MLA कैंप आफिस में इंकी तस्वीर को पूल डा कर खिराज पेश किया गया, कौंगेस खायदीन ने अपने अपने खिताब में राज़शेकर एड़ी के खिदमात को खिराज पेश किया, इस मौखे पर कौंगेस खायदीन आवाम की किसी तदाद मौचूद थी वरंगल परिस कमिशनरेट के महकमे परिस की बड़ी कामियाभी, आउनलाइन के जरीए कम सामयकारी से ज्यादा मौनाफे का जहासा देकर अवाम को धोका देने वाले जोड़े को किया गया गिरफ्तार, वरंगल परिस कमिशनर, अंबर किशो जाने मीजिया को सफसिलात बतल कम सामयकारी के साथ ज्यादा मौनाफे के वातों के साथ मुल्क भर में आउनलाइन लोगों से करोरों को धोका दिया जा रहा है, तमिल नाडू के खातुर से में दो साइबर जरायम पेशा अफरात जिन होने लोगों के 50 लाक रुपिय लूट लिए, पुलिस ने इनके पास से चेक बुक, क्रेड़िट और डेबिट कार्ट, पेंडराइव और सेल फोन भी सब्ट कलिए, और गेफतारी की स्विसले में वरंगल के परिसका मिशनर अंबर किशोजाने दो साइबर मुज़िमान की तफसिलात का इंकिशास किया सारी व्यासत में तूफानी बारिश ने तबाही मचा दी है, निर्मल में भी तीन दिनों से मौसदा बारिश की वज़े से कई नशेबी लाके जिर्याब आ गए हैं, तमाम तिजाती सरगर्मिया ठप पड़ गई हैं, आज उसुब मुक्तलिफ मस्रूफ तई तिजाती लाक से पेकस दहा सड़क अबूर करते देखा गया, जबके कडम प्रॉजेक्ट में पानी के बहाओ में बहुत जबदत इजाफा देखते हुए, फ्लिट गेट्स के जरीए पानी खारिश किया जा रहा है, जिले कलेट अबिलाश अभिनव आईएस वो डॉक्टर जानकी शर्मि जिले के बी आस्यबाद के काकरनगर डिविजिनल पंचायत आफिसर अहमद उमर हुसेन ने डिसी कलेटव इंकटेश आईएस की रायत के मताबें खलक एसम्भी सीपुटों के मुक्तरी मंडलों, कोटाला मंडल, विजूर मंडल, पंचकल मंडल पेट और मंडल, चेंटल, मनापली मंडल में शदीद बारिश से मुतासे लाखों का हंगामी दौरा करते हुए, आवामी मसायलों पैशानियों को खलम बंद करते हुए, गराम पंचाय सेकरेटीज को जिले मेरेकर डियूटी अन्जाम देने की हिदायत जारी की, आवाम के लिए भी शदीद दारिश क को चौकस हैना चाहिए, जिले कि अबराहीं पटनम मंडल में, अरधंडी, कुमार्टी कुंड़ापूर, मौलारामपूर, दिहात चोकी गिदावाई नदी से मुंसली के आज सिर्याम सागर प्रोजेट के गेट्स को लिए गए हैं, पानी के देजबाहों से किसी खिसान का नकसा नाहों ने नदी से खरीब आवाम को एकियाद बातने का मश्वरा, फिले करेक्टर बी सती पर साथ, जिले स्पी अशुकुमार ने इन इलाखों में ताला बो और नदी नालों का भी दोरा किया, अवाम को हिफादा से रेने, इस मौके पर मिटपली, आटियो, सिवास और डियास पी मुख्मापरी सोदिन से एक अस्तराब मौझूब थे, इलाएडी मंडल निंगम पेट में आज मार्किट कमिटी वाइस शेयमन के हसिया से, जानाला राजु को नामदत के जाने पर कॉंगेस पार्टी अखलियती खायद मोहमत फत्योदीन पाशा चंदू ने भवन में खराजी अकिदत प्रोग्राम का इनिखाथ, एमर्सी जीमरेडी और दीगर की जानी से राज शेकरेडी की पोर्टेट पर फूल डाका उन्हें जबरदस खराज पेश किया किया। अहम सरके पानी में डूब गई हैं, शदीद मिश्किलात का शिकालोग घरों मैसूर होकर रहे गए हैं, जगतियाल रूरल मंदर के बाद रूडरम नाले पर सैला भी नाला बह रहा है, जगतियाल अधर्मापुरी के दर्म्यान ट्रैसिक रोग दी गई है, जिले मरकस में व निजबाबाद में गौवर्नेमेंट अडवाइजर महम्मद अली शबी की खेयादत में सेक्रेटेट हैडबाद में अमरुत स्कीम पर इजलास में नकित हुआ, इजलास में रुकुल खानिसास कौंसल महश कुमार गौर्ड, सरदर्शी उर्टू अकैडमी ताहर भी हमदान सरदर्शीन बंदिया कामेडी, इंडुपिरिया, कार्परेटर्स, अरकान बंदिया ने शिर्कत की इस मौके पर महमद अली शबीर ने कहा, अमरुत स्कीम के तहत, निजबाबाद कामेडी अज़ा में 12,000 नलों के कनेक्शन मुफ्त में फराहम किये जाएंगे, इसी तरह 20 और हेड़ टैंक्स के तामीर अमल में लाई जाएगी और इस बारे में तजाविज भी तलब की गई हैं, इलर डी आर डियो प्रभा कर तैसिल्दा मेंदर कुमार मिनस्पल कमिशनर स्री हरी राजु ने आज कस्तूर बगांदी गर्ल स्कूल का दौरा करते स्कूल पीस्पल के साथ इलाज मनकित दिया, और बारी से पेशाई दुश्वारियों की मालूमात हासिल की मुखतरी मश्वरे बेदिये, इस मौके पर कॉंसलर निलाकंठम, अलमसीन, खायदीन में सिवास, विद्यसाग, शेवन कुमार, पोचया भी मौचूद थे इलाजी तेहसिल्दा मेंदर कुमार, मिलिस्पल कमिशन, असरी हरी राजु ने मुसरधा बारी से मुतासिया मकान का दोरा करते हैं माइना किया, मुतासिया खांदान को हर तरह से मदद का तायक हुन दिया, इस मौके पर जरह ससाइटी वोईज चेर्में तशान गौर, कॉं इलाजी में, फारूख एमत ने अपने बैयान हुकमत से मतालबा किया है कि सीपियस को बरखास करते हुए, खर्दीन पेंशन स्कीम ओपियस को फौरी बहाल किया जाए, क्योंकि मौझज़ा इसकीम वजिवे पर सबग दोशी के बाद मौजब को दुश्वारिया पैदा कर इलाजी है, उन्होंने रियासत के वजियाला, रिवेंट रेडरी से भी अपनी इंतिखाबी वादे केटर्स फौरी एम्पलाइस के सुटालबे को पूरा करते हुए, एम्पलाइस के साथ इनसाफ का मतालबा किया। इलाजी कौंगेस पार्टी मंडल सद्र कुर्मा साइब बाबा ने रिकने असमली मदन मौनराओ के एकाम पर मौस्था बाईस मुतासिया खांदानों और मकानात का दौरा करते हुए, भिक नूर में अंतिया संगमेश्वर के मौनधी मकानात का मौना किया, नागारी हालात म मदन मौनराओ हल्प लाइन पर फोन करने का मशवरा दिया। इदारों के अमरेका जायजा लिया, उन्होंने पेक्रियाल तलाब, लिंगापूर तलाब, सहलाबी, बाबा कालोनी, हाॉजिंग बोड कालोनी, जी यार कालोनी, बतकमा कुंटा, चर्श रोट पर हरीजन, वाड़ा, पंचमक, हनुमन, दिगर एलाखों का भी माइना किया, और महकमे ट्रांस को, रिवीन्यू, अरबन, वो दिगर महकमे के उद्धार भी मौखे पर मौखे पर मौचूद थे, हनुमन, कॉंटा, कॉंगेस, पार्टी, आफिस, प्रजा, भवन, तूफानी, बारिश, मामुली बारिश के वज़े से सलकों पर पानी नारु के इस तार मौसदा बारिश के वज़े दर अवाम से त्याद बरतने के अपील कि उनों ने उद्धारों के हमरा उत्वार को कोटला के बारिश से मुटास्थिरा इलाखों का मौईना किया खाजी पेट में शराब के आदी अफराद की हंगामा आराई, वीसिस चैनल के कैमरे में दश्रत और इसकी बीवी पर नामारू शराबियों का हमला, कैमरे में दश्रत पर शराब में दुट नामारू शराबियों ने हमला करके जखमी कर दिया, हमले के बाद हमलावर ने आदिलबाद के तिला पर मुखामी साती सहाफी दश्रत विलाज के लिए MGM अफपता ले गए मुल्क में फिर्खावाना सियासत की कोई जगा नहीं हर फर्द को हुनर्मन बनाना और मौशी इतिबार से मुस्तैक कम करना मेरा मकसद है इन ख्यालात का इज़ार आमिर खान रुकुन खानुसास कौंसर और चीफ रिचर रोजनमा सियासत ने आदिलबाद के कौंगेस पार्डी दफ्तर पर प्रूजु मीडिया से खिताब करते हुए किया जबके नुमाइंदे सियासत मेवुप खान की जानी से सवाल पर आमिर खान ने कहा वक्फ तर्मीमिल की कौंगेस पार्टी सफ मुखालिफत कर रही है इस मौकवब पर मौसुप ने मरकज हुकुमत कारकड़गी पर सफ़न खेती और कहा मरकज हुकुमत वक्फ तर्मीमिल के तहट इसाई तफ़ा, सिथ तफ़ा और मट की फाजिल अराजी हासिल करना चाहती है तो नौमता खबरकुन खानूल कांसल जिनका तालुख सहाफस से है तो नौन ने इस मौके पर साफियों के मसाहिल को हल करने का भी ताया हुं दिया दर्गा हज़र शाफ़र ब्याबानी, अलमारू दर्गा खाजी पेट वरंगल के उसके मौके पर दर्गा खाजी पेट में बी आइस के रियास्ति खायदी शेख अब्दुला सोहिल साबख रियास्ति अखलियती फैनान्स कॉर्परेशन के चेर्मेन मौहम्मत इम्तियाज इसाख और साब गौर्नेमर्शिफ वेब बी विने भासका और साब विनस्विपर कॉर्परेशन के जिप्टीवी ने खाजयास्याज जोदीन उब्याइस के सीने खायदेने शिर्कत के और चाज़र इगुल और घ्लाफ मबारक पेश किये पिलंगाना के बीसी विलफेर एंट्रांसपोर्ट वजीपूरं प्रभाकर ने गुदिश्टा रात खुसर पाशा मुखामीर प्रियंसम्ब्ली नाइनी राजेंदर रेडी स्याथ मिलकर दर्गा हज़र सयश्या अफजल ब्याबाने अवतुल्लारे खाजी पेट के संदल क पर दगा पहुंच कर चादर गुल पेश्के मीडिया से भी बात की कि डॉक्त्रा वैसरा शेकेरी की 15 वी बरसी को हरमकुंडा प्रजा वहर में मनाया गया हरमकुंडा एम्ले 9 राजेंदर डिने कहा डॉक्तर वैसरा शेकेरी कैसे रहनुमा थे जिसने तालीम थी बाजियात के शुबों को मुद्ध ही दो पर तरकी दी संगीत कोलचर अकड़िमी के साना तक्रीब के मौकर पर आजिव गांदी आज़ जो मनकिद तक्रीब मुद्ध शुबों में काम करने वाले माहरीन को आज़ास से नामाजा गया सहाफती शुबों में खिद्मात अंजाम देने वार रोजनामा चट्टम के एडिटर एस परसाथ को खलम युद्धायवाट मारू फिल्म अदाकारा इश्टर नरूना हातों अता किया इस मौकर पर शाह के मुटाश शक्तियों के लावा प्रेंजियों के रियासती नायवसत गंगारा मुदू से मौचूद थे गद्वा जिरे करेक्टर बीम संदोश और जिरेस्पी सिवासाओ के साथ एंडवली मडल में मेनी पाड़ो आगो जैला बिलाखे का दौरा किया इस मौकर पर कहा कि कोई भी दरिया उबूर ना करे हुकाम से दरिया पानी के असलाद पानी क्यों चाहिए और दिगर इडी ने अमादमी पार्टी के मेले अमानतुला खान को गिरफतार कर लिया है उन्हें देहली वकबोर से मुतालिख मनी लौडरिंग केस में गिरफतार किया गया है इडी की गिरफतारी के दौरान अमानतुला खान ने खुद को बेखसूर करा दिया और कहा कि तफ्तिशी इजनसी उन्हें गिरफतार कर रही है इस दौरान उनके घर के बार हामियों की बड़ी भीड नजर आई वादे रहे कि सुबास सवेरे एडी ने उनके घर पर च्छापा मारा था उन्हें कई घंटों के च्छापे के बाद गिरफतार किया गया उन्हें देहली के मुबाइना वक्ट गोटाले में गिरफतार किया गया है अमारत उलाखान देहली की उखलास सीट से मले हैं उन पर देहली वकबोट के चेर्मेन की हैसे से अपने होदे का खलत इस्तिमाल करने और अपने खरीबी लोगों की तकरूरियों का इल्जाम है इस गोटाले से मुतालिक मनी लां को गिरफतार कर दिया गिरफतारी के बाद उन्होंने खुद को बेकसूर फरार दिया तिलंगानों के बेशतर अजला शदीद बारिश और सेलाप से मतासिर हुए हैं बारिश और सेलाप की वज़ा से रियासत भर में 15 अमवात हुई हैं और 5 अफराद लापता हैं हजारों केमपों में रखा गया है वजिरियाला रिवंद रेड़ी ने बारिश और सेलाप की तबाही की सूरतहाल का जायजा लेते हुए बारिश से मदेवालों को फीकस पांच लाक रुपे माफ़जा देने का एलान किया है इसके अलावा फसलों की तबाही पर भी माफजा देने क अलान किया गया बारिश से कई माकानात मनदम हो गए और कई माकानात पानी में डूब गए सबसे ज्यादा तबाही मतहिदा अजला खमम औरंगल और नलगुंडा में पेश हाई दो मकामात पर रेलवे ट्रैक पानी में बह गए जिसकी वज़ा से कई ट्रेनों को मनसूख कर देश के दर्मियान सड़क रास्ता भी मतपते हो गया जिसकी वज़ा से गाड़ियों की आमद और रफ्ट को रोक दिया गया है नलगुंडा जिले के कोदार के कौवमी शहरा पर वाके चेक पोस्ट के पास सहलाबी पानी जमा हो गया जिसकी वज़ा से विजेवारा रूट पर जाने वाली आर्टी सी बस सर्विस को भी मसूफ कर दिया गया है खानगी गाड़ियों की आमद और रफ्ट रुक गई है उस्मानी उन्यूर्सिटी के दाएरे अक्तियार में आने वाले तमाम इम्तिहानात जो 2 सितंबर को होने वाले थे मुलतवी कर दिये गये हैं यहा में कहा गया है कि यह फैसला मसलसिल मुसलाधार बारिश की वज़ा से और हकूमत तेले गरा की हिदायत के मताबिख किया गया है सीरी राम सागर प्रॉजेक्ट में बड़ी आमद के साथ आपाची हुकाम ने पीर को आभी जखायर के फिल्ड गेट्स खुल दिये हैं S.R.S.P.S.I. ने बताया के प्रॉजेक्ट की पानी की सदा तकरिबा 90 फीसद तक पहुँच गई है इसलिए प्रॉजेक्ट के फिल्ड गेट्स को उठाकर गोदावरी नदी में छोड़ा गया है उन्होंने गोदावरी नदी के आसपास के इलाकों के लोगों से उश्या रहने की अपील की उन्होंने किसानों, माहिगीरों और चर्वाओं से जर्वाओं की के वो दर्या के खरीम ना आए उन्होंने कहा कि माहिगेरों चर्वाओं और किसानों को चाहिए कि वो मुवेशियों और भेड़ों को दरिया के कच्च्मेंट एरिया में दाखिल होने से रोकें एसाई ने रेवेन्यू और पॉलिस हुकाम पर जोड़िया के मुनासिब एहतियाती तदा बिर इख्यार करें ताके लोग महफूज रहें पानी की सते आप जखायर की सता एक हजार एक्यानों फिट को चुगई है जिसकी वज़ा से बालाई इलाकों से भारी आमद हुई है जबके आभी जखायर की गुनजैश नवट टी-मसी फिट है मौजुदा गुनजैश अठीछ सी टी-मसी फिट है बाला इलाकों में मसलसिल बारिश और माराश्ट्रा में विश्णू पूरी प्रोजेक्ट से पानी छोड़ने की वज़ा से पिछले कुछ दिनों में पानी की आमद में इदाफा हो रहा है मानसून पिर से देहली NCR में दोबारा असर गरम हो गया है दरुल हुकमत के कई लाकों में मसलधार बारिश हुई बारिश और हवा के असर से देहली का मौसम आज सुबा से ही खुलकवार है देहली वाले भी गरमी से रहत मैसूस कर रहे हैं ताहम महकमे मौसमियात ने आज के लिए यलो अलट जारी किया है महकमे मovस्मियाट ने इस दोरान हल्की से दर्मYANI बारिश की पेशखैसी की है महकमे की पेशखैसी के मिताबिख आज दिन भर मौसम कुछ प्रॉड रहेगा कम से कम दरजे हरारा 26 डिग्री सेंटी ग्रेट जबके ज्यादा से ज्यादा 34 डिग्री सेंटी ग्रेट हो सकता है मौसम की वज़ा से देहली की हवा मसलसिल साफ हो रही है मरकजी आलूदगी कंट्रोल बोर्ट के मताबिक फीर की सुबा नो बज़े देहली का एक यू आई 86 था हवा की इस सते को एकमिनान बक्त जुम्रे में रखा गया है हवा की मेयार की कमोबेश इसी सते पर दो से तीन नींट अक रहने का इमकान है तेलिंगाना के खमम में सैलाब के पानी में फंस जाने वाले नौ अफराद को महफूस तरीके से बचा लिया गया शदीत तरीन बारिश की वज़ा से खमम शेहर से गुजनने वाली मारेन नदी में जबरदस्त उख्यानी आई नौ अफराद खमम के परिकाश नगर से गुजनने वाली माने नदी के सैलाब के पानी में इतवार को दिन में एक बज़े फंस गये थे खमम शेहर के अवाम रियास्ति व्हकूमत के तावं से 11 घंटों की जदो जहत के बाद 9 अफराद को बचा लिया गया तफसिला के मताबिक खमम रियास्ति वजिर जिराद टीनागे शराओ ने अंदरपरदेश हकूमत से हलिकॉप्टर भेजने की दर्पास की बगर मौसम खराब रहनी की वज़ा से हलिकॉप्टर नहीं पहुंचा ग्यारा घंटे सहलाब के पानी में रहते हुए मौत को अपनाने आखों के सामने देखने के बावजुद इन नो अफराद में हिम्मत नहीं हारी आखिरकार खमम रियास्ति वजिर जिराद टीनागे शराओ खमम कलेक्टर मुदमिल खान पुलिस फोर्स को लेकर रेस्क्यू आपरेशन करते हुए दो जेसीपी और दो बोर्ट्स का इस्तिमाल करते हुए नो अफराद को महफूज तरीके से बचा लिया खमम के मौनिर नदी में पानी का बहूँ बहुत तेज होनी की वज़ा से अफराफ और अकनाफ मौजूद तमाम अहलेजात जिर्याब आ गए अवाम को महफूज मकामात पर पहुचा दिया गया है डिप्टी वजिरियाला बटी विक्रमारका ने खमम के मौनिर नदी का दौरा करते हुए अवाम को घरों में ही रहने की अपील की जिले और देदारान को हिदायत देते हुए कहा के नशीबी लागों के अवाम को महफूज मकामात पर जंगी खतुत पर मौनिर नदी के पास पानी का बहुच तेज होने की वज़ा से नव अफराद फंस गए है खमम के रुकने असेम्बली और रियास्टी वजीर जीराद टीनागे शुराओं ने अंदरप्रदेश हुकूमत से हेलीकॉप्टर भेजने के बिल्की जिस पर अंदरप्रदेश हुकूमत ने इन नव अफराद को बचाने के लिए हेलीकॉप्टर भेजने के लिए रदामन हो चुका है जिसकी वज़ा से मौने नदी से मुटसिल तमाम अहलेजात मुकमल तोर पर जिर्याब आ चुके हैं 1984 के बाद खंबम के मौने नदी में दोबारा इस कि तोगया नी देखी गई पानी का बहुआ खंबम के जूबली कलब तक पहुंच चुका है खंबम के तमाम बस पूर्डेशन फोर्स ने वदे भारत एक्सप्रेस को बंब से उड़ाने की धंकी मिलने के बाद बिहार में सेक्युरिटी बढ़ाते हुए कई रियासतों के पोली ш ब्डॉर्डेटर जेनरल को खत लिक कर मतर्ब किया है वद्धे भारत को बंब से उड़ाने की धंकी ओाम अमले के मुबाइल फोन पर आया है रेलवे प्रोडेक्शन फोर्स ने इस खत्रे को संजीज़गी से लिया है खास तोर पर वंदे भारत एक्सप्रेस की निगरानी के लिए थोसे अफ़दामात किये गए है किसी ने वाटसप पर एक रेलवे मलाजमीन को पैगाम बेजाए जिसमें शुमाली सरहदीर रेलवे आसाम के इलाके में वंदे भारत को उड़ाने की धंकी दी गई है इस मलाजम ने फौरी तोर पर सीनियर अफसरान को ये इतला दी इसके बाद हाजीपूर जोन आर्पिएफ के आईजी ने बिहार जारकंड भोपाल और उतपरदेश के पोलिश डिरेक्टर जनरल को खत भेजा है खत्रे के पेशे नजर चौकसी वरकरा रखने का हुक्म जारी किया गया है रांची के खुसूसी शाकने भी चौकसी और सेक्रिटी पर जोड़ देते हुए जारकंड के तमाम अजला को खत भेजे है तो नाजरी सियासत एक्सपरस में फिरहाल इतना ही मज़ीद ख़बरों के लिए आप देखते रहे है सियासत टीवी पिलहाल मुझेद इजाज़त खुदा हाफिज एलीट स्पाइन एंड पेन मैनेजमेंट संटर बगएर ऑपरेशन और बिना पेन के लिए अज़वियात के अडवांज टेकनोलोजी के ज़रिये सिर्फ चोटे इंजेशन से कम घुटनों के दर्थ का शर्तिया इलाज डॉक्टर प्रकाश गुडिपडी और डॉक्टर मोहन इर्वा इंटर्वेंशनल पेन फिजीशन जैसे तर्जुबेका डॉक्टर्स 25,000 से बिजायद मरीजों का कामिया वेत्मिनान बक्षिलाज रावेता कीजिये एलीट स्पाइन एंड पेन मेनेजमेंट सेंटर मनिकुंडा और दिलसुकुनगर हैज़बाद